साढ़े नौ बजे सुबह का समय है और टेम्परेचर है ग्यारह डिग्री सेल्सियस। स्थान है Bhowali, Nainital में और ये मेरा सेकंड होम और ये नीला आसमान। अभी मैं तीन चार दिन पहले दिल्ली से आया था, ग्रेटर नोएडा से। बहुत ही ज़्यादा pollution और जो मैं अभी न्यूज़पेपर्स में भी देखता रहता हूँ कि ए क्यू आई तीन सौ सत्तर, गाज़ियाबाद चार सौ तीस और एक ये वातावरण जो हम बुक्स में पढ़ते थे नीला आसमान, वो आपको यहाँ देखने को मिल रहा है। और ये देखना तब और भी सुखद हो जाता है जब हम इसकी तुलना दिल्ली से, एनसीआर से, ग्रेटर नोएडा से, गाज़ियाबाद से करते हैं। और अभी मैं यहाँ सन बाथ ले रहा था। ये हाफ़ जैकेट मैंने सिर्फ इसलिए डाली है कि इसके बिना वीडियो बनाना बढ़िया नहीं लगता। ये है Bhowali का मनमोहक दृश्य और नीला आसमान जिसकी मैं अक्सर चर्चा करता हूँ। सुबह का समय है, खिली हुई धूप, इसी का मज़ा है यहाँ। आप सुबह आठ बजे के बाद किसी भी समय बैठ सकते हैं खुली धूप में। कोई ऐसी जगह चुन लीजिए जहाँ पे हवा ना लगे तो धूप बहुत तीखी लगती है। ग्यारह बारह डिग्री टेम्परेचर पे भी धूप बर्दाश्त करने में मतलब साइड बदलनी पड़ती है। और आज सुबह मेरी बात हो रही थी अनूप तोलानी जी से, जो लखनऊ के रहने वाले हैं और कंचन स्वीट्स के नाम से उनका बहुत अच्छा प्रतिष्ठान है मिठाई का। और ये सामने उनका घर है। उस समय मैं अपने घर पे नीचे बैठा चाय पी रहा था तो उनका फ़ोन आ गया। बोले कहाँ हो? मैंने कहा आपके घर के सामने। फिर और बातें होती चली गई तो उनकी इस बातचीत ने ही मुझे प्रॉम्प्ट किया कि मैं एक वीडियो बनाकर डालूं, क्योंकि उनके कुछ क्वेश्चन ऐसे थे कि यहाँ कैसे रह सकते हैं, सर्दियों में कैसा लगता है। तो उनके साथ साथ बाकी लोगों को भी बहुत बढ़िया जानकारी मिल जाएगी। अभी मैं तीन चार दिन से रामगढ़ था तो यहाँ आते ही सुबह सुबह सारे कपड़े धोए, जबकि ठंड में पानी में हाथ लगाने का मन नहीं कर सकता है। और यहाँ ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। खिली हुई धूप और नीला आसमान, एक ही वाई बहुत कम, ये सब चीज़ें पूर्ति कर देती हैं और आपकी लाइफ बड़ी बढ़िया बीतती है। ये कुछ देखिए साइट्रस प्रजाति के फल रखे हुए हैं, मौसमी और बड़े सारे नींबू। ये बड़ा नींबू मेरे फार्म हाउस का ही है और ये मौसमी, ये सर्दियों में खाने का मन नहीं करता है, लेकिन यहाँ इतनी धूप में खाने में बड़ा मज़ा आता है इसको।
तो कुल मिलाकर ऐसा है जीवन यहाँ पर Bhowali में, सर्दियों के दिनों में। और कल ही मेरे एक मित्र घूमने आए थे रामगढ़ तो काफ़ी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के हैं और उन्होंने बताया कि कश्मीर उन्होंने बहुत ज़्यादा घूमा है। लगभग हज़ार किलोमीटर से ऊपर वहाँ ड्राइव की, चारों तरफ़ गए। तो बोले वहाँ बर्फ़ से ढके हुए पहाड़ दिखते हैं, लेकिन जितनी बड़ी रेंज यहाँ गागर से दिखती है, उतनी बड़ी रेंज उन्होंने देखी ही नहीं। तो बड़ा बढ़िया दृश्य है, यहाँ से गागर सिर्फ़ दस किलोमीटर है और उसकी हाइट है करीब 6500 फीट के आसपास और वहाँ से पूरी स्नो लेडन पीक्स दिखती हैं इस समय हिमालय की। तो एक अच्छा मौका है इस समय Bhowali घूमने का। आप लोग आइए और यहाँ से 20-25 मिनट की ड्राइव पे ही आप गागर पहुँचिए और इतना सुंदर हिमालय आपको देखने को मिलेगा कि आपका यात्रा जो है वो लगेगा सफल हो गई। बहुत ही सुंदर। अब एक सवाल बार बार मन में आ रहा होगा कि 11-12 डिग्री का टेम्परेचर है, कैसे बर्दाश्त करेंगे? अब मैंने आपको दिखा दिया कि इस समय भी 11-12 डिग्री का टेम्परेचर है और मैं धूप में बैठा हुआ हूँ। ज़ाहिर है रात में टेम्परेचर 2-3 डिग्री तक कभी कभी ज़ीरो को भी टच कर जाता है, पाला भी गिर रहा है। लेकिन तरीका यही है, सुबह से खूब बढ़िया धूप लीजिए, मसाज कीजिए और इस धूप का आनंद आप आराम से तीन चार बजे तक ले सकते हैं। तीन चार बजे के बाद बढ़िया मज़बूत कपड़ों के साथ अपने घर के अंदर बंद हो जाइए। बिस्तर में आप वार्मर भी लगा सकते हैं और बड़े आराम से बढ़िया ज़िंदगी यहाँ जी सकते हैं। तो आप अपना प्रोग्राम बना सकते हैं Bhowali, रामगढ़ इन क्षेत्रों में आकर दो चार दिन या ज़्यादा रहने का। और अगर सेकंड होम के तौर पे भी चुनते हैं तो आपको अफसोस नहीं होगा। और जिन लोगों ने यहाँ सेकंड होम चुन लिया है, नहीं आ रहे हैं, आइए। दो दिन को, चार दिन को, एक हफ़्ते को, जैसा आपकी व्यस्तताओं में से समय निकल पाता है, सर्दियों में आइए ज़रूर। और मेरे तो कई दोस्त कहते हैं कि सर्दियों से अच्छा तो कोई मौसम ही नहीं है पहाड़ पे आने का, क्योंकि जिस तरह से नीचे pollution है, उससे छुटकारा मिल जाता है, खिली हुई धूप वहाँ मिलती ही नहीं है। मुझे ध्यान है, कंधे भी दुख जाते हैं भारी कपड़े टांगे टांगे, और यहाँ पर आप देख सकते हो, कुछ इससे भी ज़्यादा दिखता है, लेकिन वो बढ़िया नहीं रहेगा। और अभी मैं बढ़िया यहीं धूप में मसाज कर रहा था, तो यही कुछ लाइफ है। सारी सप्लाईज इंटैक्ट हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जो भी आप फल फ्रूट और ये सब चीज़ें, सब्जियां खाना चाहें, सभी चीज़ें अवेलेबल हैं। ऑर्गेनिक सब्जियां अवेलेबल हैं। इस समय तो पत्ते वाली सब्जियां बहुत ही अच्छी आ रही हैं, लाई और पालक।
तो आप बना सकते हैं प्रोग्राम यहाँ।